नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है with a new automobile concept. आज हम बात करने वाले हैं 4-stroke diesel engine की functioning के बारे में. पिछले वीडियो में हमने जाना था कि 4-stroke petrol engine कैसे काम करता है. आज हम जानेंगे कि diesel engine कैसे काम करता है. तो चलिए शुरू करते हैं. किसी भी 4-stroke engine की तरह, एक 4-stroke diesel engine में भी 4-strokes होते हैं. पहला intake, दूसरा compression, तीसरा power और चौथा exhaust stroke. आईए जानते हैं कि इन अलग-अलग strokes में क्या functioning होती है जो कि diesel engine को unique बनाती है. एक 4-stroke diesel engine का पहला stroke होता है, intake stroke, जहांपे fresh air intake valve से होते हुए cylinder के अंदर enter करती है. stroke number 2, compression stroke होता है, जहांपे इस हवा को दबाया जाता है, और बहुत ज़ादा दबाया जाता है, इतना ज़ादा compress कर दिया जाता है, कि इस हवा का temperature जबर्दस रूप से high हो जाता है. एकदम लाल सुर्ख हो जाती है हवा. इसके बाद बारी आती है, तीसरे stroke की जो की है power stroke. ये बड़ा ही interesting stroke है, इसको ध्यान से समझिएगा. Diesel engine के अंदर जो power stroke होता है, उसमें एक injector, जो की cylinder के उपर लगा हुआ होता है, उससे diesel को cylinder के अंदर inject किया जाता है. ये एक फौवारे की तरह, बड़े ही minute particles के form में cylinder के अंदर diesel का छड़काव करती है. इस छड़काव के होने से पहले compression stroke हुआ था, जहां पे हवा already दब के गरम हो चुकी है. ऐसी हवा, जो की जबरदस्त रूप से गरम है, उसमें जब diesel का चड़काव होता है, तो चड़काव होता ही आँग लगती है और एक जोर का blast, यानिके धमाका होता है. ये धमाका पिस्तिन को जोर से नीचे की तरफ धका देता है, इस धक्के के कारण नीचे पिस्तिन से जुड़ी हुई crank shaft move करने लगती है और वो वहिकल को आगे की तरफ धकेलती है. यहाँ पे तीसरा stroke पूरा हो जाता है, जो की है power stroke, fourth stroke जैसा की आप जानते है, exhaust stroke होता है, इस stroke के अंदर, नीचे जो पिस्तिन है, वो जलीवी gases को बाहर फैकता है, exhaust valve से होते हुए. तो यहाँ पे जो पिस्तिन नीचे है, और पिस्तिन के उपर जलीवी gases है, क्योंकि डीजल अब तुछड़का हुआ था, वो जल चुका है, यह पिस्तिन इन सारी gases को उपर push करेगा, intake valve पूरी तरह से बंद हो चुका है, लेकिन exhaust valve एक्दम खुला है, तो सारी वी जलीवी gases बाहर निकलती है exhaust valve से, और इस तरह से यह चार stroke, यानिकी intake, compression, power और exhaust पूरे होते हैं, इनी strokes के बार बार repetition के कारण, यह 4 stroke cycle चलती है, और वहिकल आगे की तरफ move करता है, और engine power produce करता है, तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही, about the functioning of a 4 stroke diesel engine, हम से जुड़े रने के ल देने के लिए एक बार फिर से शुक्रिया, सीखते रहिए, सिखाते रहिए, thank you